दोस्तों, अगर आपको एडवेंचर मूवी देखना पसंद है तो आज मैं आपको एक ऐसी मूवी के बारे में बताऊंगा कि फिल्म देखकर आपके रोंगटे खड़े हो जाएंगे। इस फिल्म की कहानी क्या है, फिल्म में लोकेशन कैसी है, इसके इफेक्ट कैसे हैं,
बताऊंगा सभी कुछ, आप देखते रहिए Bollywood Angle.
दोस्तों, इस फिल्म का नाम है jack the giant slayer. इस फिल्म की लेंथ करीब करीब दो घंटे है। लीड रोल में आपको चार से छह लोग ही देखने को मिलेंगे। पहला है निकोलस होल्ट, जो कि फिल्म के हीरो हैं, जिन्होंने इस फिल्म में जैक का किरदार निभाया है। और दूसरी ओर है एलेनोर टॉमलिंसन, जो कि फिल्म की हीरोइन है, जिन्होंने इसाबेल का रोल प्ले किया है और ये फिल्म में रानी बनी है। तीसरा फिल्म में एक राजा है और एक सेनापति है। ये फिल्म के मुख्य कलाकार हैं। अब दोस्तों, आगे बढ़ने से पहले एक बात बता दूं, यदि आपको कोई फिल्म पसंद आती है तो आप मुझे डायरेक्ट ईमेल कर सकते हैं। कुछ ही चार्ज में आपकी पसंदीदा फिल्म आपको मिल जाएगी। अब दोस्तों बात कर लेते हैं फिल्म की स्टोरी की। दोस्तों, कुछ पादरी मिलकर गमले में जादुई बीजों को उगाकर वे सोचते हैं कि आसमान में जाकर परमेश्वर से मिलेंगे, लेकिन वही द्वार उनके लिए मौत का द्वार बन जाता है। अब ये द्वार कुछ और नहीं बल्कि एक जादुई पेड़ है जो कि धरती से सीधा आसमान की ओर जाता है। अब धरती और स्वर्ग के बीच रास्ते में ये खूनी राक्षस रहते हैं, इन्हीं को जायंट कहा गया है। अब राक्षसों को धरती पर आने का रास्ता मिल जाता है और अब इनसे छुटकारा पाने के लिए राजा पादरियों को हुक्म देता है और तब सभी पादरी मिलकर एक राक्षस का दिल निकालकर तंत्र मंत्र से उसे एक ताज में बदल देते हैं और जैसे ही राजा उसे सर पर पहनता है सभी राक्षस उसके गुलाम बन जाते हैं और अब राजा उन सबको उनके लोक में वापस भेज देता है और जो पेड़ के सहारे रास्ता बना था उसे काट दिया जाता है। अब बाकी बचे जादुई बीजों को राजा अपने पास संभाल कर रखता है ताकि भविष्य में कोई बवाल खड़ा ना हो जाए। कुछ समय बाद उस राजा की मौत हो जाती है और बीज और ताज को राजा की कब्र के साथ ही दफना दिया जाता है। और अब समय बीतने के साथ इसे लोग केवल एक कहानी ही समझते हैं। और अब सदियों बाद किसी राजा के राज्य से इन बीजों को चुरा लिया जाता है और वह आदमी उन बीजों को फिल्म के हीरो यानी जैक को दे देता है। अब उस आदमी को पकड़ लिया जाता है, लेकिन जैक वहां से भाग जाता है और उन बीजों को अपने चाचा को दिखाता है और उसका चाचा उन्हें बेकार की चीज समझकर उन्हें फेंक देता है, जिसमें से एक बीज खो जाता है। अब किसी रात की बारिश में जैक और फिल्म की हीरोइन यानी कि एलेनोर टॉमलिंसन बात कर रहे होते हैं और बीज उसी रात बारिश के पानी में भीग जाता है और फिर से पेड़ के जरिए नरक का द्वार खुल जाता है। अब इसमें सबसे बड़ी परेशानी ये है कि जो फिल्म की हीरोइन है वह घर समेत नरक में चली जाती है और अब उन्हें वापस लाने के लिए फिल्म का हीरो, विलेन, राजा और राजा की प्रजा यानी हर कोई निकला है। अब दोस्तों वो इन राक्षसों का सामना कैसे करते हैं, उन्हें कैसे हराते हैं, लड़ते कैसे हैं, यही इस फिल्म में देखने लायक है। और इसके बाद उस ताज का क्या होता है, बाकी बचे बीजों का क्या हुआ, इन सबको जानने के लिए आपको ये फिल्म देखनी चाहिए। अब दोस्तों बात कर लेते हैं इस फिल्म के निचोड़ की। फिल्म के ग्राफिक्स और इफेक्ट बेहद ही कमाल के हैं। फिल्म देखते समय आप एक मिनट के लिए भी अपनी कुर्सी से नहीं हटोगे और अंत में यही कहोगे, यार काश इस फिल्म का दूसरा भाग भी देखने को मिल जाए। अब दोस्तों बात कर लेते हैं इस फिल्म में लोगों का काम कैसा है। दोस्तों सभी लोगों ने अपना अपना काम बेहतरीन किया है।
लेकिन खास तौर से फिल्म में जो राक्षस दिखाए गए हैं उन्होंने तो कमाल ही कर दिया है, मानो किसी कल्पना को उन्होंने जीवंत कर दिया हो। जब आप फिल्म देखेंगे तो आप मेरी बात को समझ जाएंगे। अब दोस्तों बता देता हूं कि फिल्म में लोकेशन कैसी है। फिल्म में आपको लोकेशन काफी शानदार देखने को मिलेगी। खास तौर से जो धरती से लेकर स्वर्ग तक का पेड़ दिखाया गया है वो तो बहुत ही लाजवाब है और जिस तरह से काफी बड़े राक्षस दिखाए गए हैं एकदम वास्तविक लगते हैं। कम शब्दों में कहूँ तो आपको फिल्म देखकर मजा आ जाएगा। अब दोस्तों बात कर लेते हैं कि फिल्म मुझे कैसी लगी। दोस्तों सीधी सी बात है, यदि फिल्म अच्छी नहीं होती तो इसकी इतनी तारीफ भी नहीं होती। यदि फिल्म दोबारा भी देखोगे तो मना नहीं कर पाओगे। अब दोस्तों यदि आपने पहले से मूवी देखी है या देखने वाले हैं तो comment करके जरूर बताइएगा। और एक खास बात दोस्तों, इस चैनल पर आपको इसी तरह की खास मूवी के बारे में बताया जाता है और फिल्मों के नए टीजर के बारे में बताया जाता है। यदि आपको इनसे रिलेटेड और नई news चाहिए तो आप इस चैनल को अभी से सब्सक्राइब कर लें और घंटे के आइकन को जरूर प्रेस करें ताकि भविष्य में आने वाले नोटिफिकेशन आपको मिलते रहें। मैं मिलूंगा आपसे किसी और खास मूवी के साथ, तब तक के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।